अगर आप मेरे व्लॉग्स रेगुलर्ली देखते हैं तो आपको इतना तो आइडिया हो गया होगा कि मैं जैपूर से बहुत प्यार करती हूँ और हार व्लॉग में आपके साथ शेयर करती हूँ जैपूर के बारे में कुछ ऐसा जो आपको अभी तक नहीं मालूम है तो आज मैं ऐसी ही एक जगा पर खड़ी हूँ मैं खड़ी हूँ माल सरोवर मेट्रो स्टेशन पर और आज मैं आपको अपने साथ देके जा रही हूँ मेट्रो राइड पर येस एक बात और मैं आपको बताना चाहूँगी कि जैपूर मेट्रो इंडिया का पहला ऐसा मेट्रो है ज तो चलिए करते हैं, आज का सफर शुरूर। मैं खड़ी हूँ जैपूर के मांसरोवर मेट्रो स्टेशन पर. Neat and clean, very well maintained metro station. We can say that the whole जैपूर मेट्रो is very well looked after. बहुत ही classic सा लुक दिया गया है मांसरोवर मेट्रो स्टेशन को. बारिश हो रही थी उस दिन, इसलिए मुझे कार पार्किंग में थोड़ी सी प्रॉब्लम तो आई, बाट ये मेरी जैपूर मेट्रो की first right थी. So, इतना तो चलता है हां. So, मैं चल पड़ी टिकेट लेने के लिए. जैसे ही मुझे टिकेट काउंटर मिला, मैंने अपने टिकेट ली और पेमेंट की थ्रू पेटियम. So, very convenient. So, मैं आज आपको लेके जा रही हूँ मान सरोवर से बड़ी चौपर तक. और ये टोकन मिला है मुझे, ये है 22 रूपिस का. Means, 22 रूपिस में आप मान सरोवर से बड़ी चौपर जा सकते हैं. और अब मैं आपको बताती हूँ कि इसको कैसे स्कैन करना है. कुछ मेट्रो स्टेशन पर टिकेट मिलती है बट यहाँ पर मुझे ये टोकन मिला है और इस टोकन को मैं स्कैन करूँगी. मैं अभी आपको दिखाती हूँ इसको कैसे स्कैन करना है. जब आप इसको यहाँ पर फ्लेस कर देंगे तो यह स्कैन हो जाएगी और मुझे एंट्री मिल जाएगी मैट्रो स्टेशन के अंदर. सो मैं आ गई हूँ मांसरोबर मैट्रो स्टेशन के अंदर और अब मुझे जाना था उपर आनीन थर्ड फ्लोर पर जहाँ पर मुझे मिलेगी मेरी मैट्रो ट्रेन जो मुझे लेके जाने वाली है बड़ी चौपड. बट यह क्या? मैट्रो तो मिस हो गई है मुझ से. ओमाई गॉर्ड जैसे ही मैं ऊपर पहुंची मेरी मैट्रो निकल चुकी थी बट कोई प्रॉब्लम नहीं है हर दस मिनट में यहां पर मैट्रो आएगी और मैने जाना है मांसरोबर से बड़ी चौपड. तो दस मिनट के लिए मुझे यहां पर थोड़ा और वेट करना पड़ेगा. अभी तो जैपूर मेट्रो इस ओनली एट वन रूट. बट गवर्मेंट इस एक्स्पेंदिंग फ़दर. और मैं बहुत जादा एक्साइटिड हूँ अबाओ इस एक्स्पेंशन अफ मेट्रो और मैं फोड़ी देर मैंने वेट किया हार्ली दस मिनट ही मैंने वेट किया होगा. And here comes my metro train. आपको पता है कि जैपूर मेट्रो रेल सिस्टम इंडिया का 6th मेट्रो रेल सिस्टम है. After those in Kolkata, Delhi, Bengaluru, Gurugram and Mumbai. Mostly elevated parts पर रन होने वाली जैपूर मेट्रो इस ए रपिड ट्रांजिट सिस्टम इन पिंक सिटी. मैं बहुत जादा इंजॉय कर रही थी. So, मांसरोवर के बाद पहला स्टेशन आया था आतिश मार्केट उसके बाद है विवेक विहार. और हर स्टेशन पे Metro 15-20 seconds तक ही रुकती है. So, आपको फटा-फट से बोर्ड करना होगा. जैपूर मेट्रो की first ride है, बहुत अच्छा लग रहा है. बारिश हो रही है लेकिन बाहर का विव में आपको अच्छे से नहीं दे पा रही हूँ. लेकिन पूरी कोशिश रहेगी कि आपको अच्छा shot दे पाऊ. अभी Metro हमारी जो है वो चल पड़ी है शामनगर स्टेशन से और यहां का Metro का इंटीरियर आपको बहुत ही अच्छा लग रहा है मुझे इंटीरियर और यह सब स्टेशन हैं यहां पर जो लिखे हूए आपको और जिस स्टेशन पर आभी हम रुके हैं वहां पर यह Red Dot Blink हो र बाद जाएगा 7 Lines, फिर रेंड़े स्टेशन, सिंधी कैंप, चानपोल, चोटी चौपड और फिर हमारी डेस्टिनेशन बड़ी चौपड काफी एकोनोमिकल भी पड़ती है Metro राइट ब्लस टाइम तो आप बहुत सारा सेव करते ही हैं I'm sure कि Metro के expansion के बाद तो सभी जैपु की safety का भी पूरा ध्यान रखा गया है Well, मैं विजी थी बाहर का view enjoy करने में So next station आने माला है Civil Lines, बारिश का मौसम और Metro राइड वाव मजा आ रहा था मुझे मैंने एक बार डेली Metro में travel किया हुआ है Plus एक बार हम लोग थाइलेंड घूमने गए तो वहां के Metro में मैंने travel किया पर जैपूर तो हमारा जैपूर है जनाब यहां की हर बात खास है So, चानफोल station से हम लोग निकल चुके है और next हमारा जो stoppage है वो है छोटी chopper Yes So, अभी हम लोग जा रहे है चोटी chopper और चोटी chopper का जो Metro station है वो underground है आपको कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा होगा Because यह underground Metro station ह बहुत ही मज़ा आ रहा है मुझे Metro ride में यह देखिए जैपूर Metro बहुत सारे attractive plans भी offer करता है for celebrating birthdays and organizing other events inside the train और inside Metro station अगर आपको contact number चाहिए तो यहां पर आप screenshot ले सकते हैं और contact कर सकते हैं आप यहां पर exhibition या फिर sale promotion events भी organize कर सकते हैं है ना cool Imagine कीजिए कि चलती हुई train में आप अपने friends और family के साथ अपना special day celebrate कर रहे हैं पूरी चहिया चहिया वाली feel आएगी by God मैं सोच रही हूँ कि क्यों ना next year मैं भी Metro में ही अपना birthday celebrate कर लूँ क्यों कैसा लगा मेरा idea और हाँ मैं एक व्लॉग भी शूट करूंगी और अपने सारे special moments आपके साथ शेयर करूंगी अपना station बड़ी चॉपर है ओ सो नेक्स स्टेशन इस बड़ी चॉपर हमारी destination है बड़ी चॉपर बड़ी चॉपर स्टेशन इस ट्री टर्मिनेट से अपनी डेस्टिनेशन बड़ी चॉपर और यही पर ही टर्मिनेट होती है Metro train शाम होते होते जैपूर Metro में रश जो है वो बढ़ने लग जाता है तो अगर आप रात के टाइम Metro से ट्रेवल करना चाहते हैं तो I'll suggest कि आप at least 20 minutes extra लेके ही चले मान सरोवर से बड़ी चॉपर Metro ने मुझे पहुचा दिया 25-27 minutes में और अगर मैं by car आती ना यहां पे तो मुझे 45 या फिर 50 minutes तो लग ही जाते I must say time बहुत जबा सेव होता है ओके सो अब हम लोग पहुच गए है बड़ी चॉपर यह जो बड़ी चॉपर का जो Metro स्टेशन है यह लास्ट स्टॉपज Metro का चलिए मैं आपको बड़ी चॉपर का Metro स्टेशन भी दिखा देती हूँ Famous हवा महल के पास बना है बड़ी चॉपर Metro स्टेशन जो बहुत ही beautiful और एक underground constructed Metro स्टेशन है Very nice and very clean, a perfect example of a world class infrastructure किसी भी बड़े Metro स्टेशन को टकर देता हुआ बड़ी चॉपर Metro स्टेशन So मैं पहुच गई हूँ अपनी final destination बड़ी चॉपर पर और यह Metro चोड़के अब मुझे यहां से जा रही है वापिस मान सरोवर की तरफ क्योंकि यह last stoppage है इस Metro का So बहुत जादा मज़ा आया मुझे Metro राइड लेके I hope आप लोगों को भी बहुत मज़ा आया होगा अब मैं आपको मेलूगी next Tuesday को कुछ नहीं कुछ और interesting लेके आने वाली हूँ Till then stay safe and keep asking your life Okay now what